नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल 100% Home Solution Tips चैनल में। आशा है आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, हमारा भारत देश प्रकृति का खजाना है। हमारे देश में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे और वनौषधियाँ पाई जाती है, जो अनेक गुणों से, औषधीय गुणों से भरपूर होती है। दोस्तों, फागुन मास की शुरुआत होते ही पूरी प्रकृति खिल उठती है, बाहर आ जाती है, पेड़ पौधे फूलों से भर जाते हैं। इसके बाद इस पर फलियां लगनी शुरू हो जाती है। ऐसा ही एक पेड़ है सहजन का। सहजन का पेड़ पूरे भारतवर्ष में होता है। कोई व्यक्ति ऐसा नहीं होगा जो सहजन को नहीं पहचानता। भाषा के भेद से इसका नाम जरूर अलग होगा, लेकिन वीडियो में देखकर अवश्य ही पहचान जाएंगे। इसका वैज्ञानिक नाम है Moringa. हिंदी भाषा में सहजन, sahijan, मुनगा और सोहाजन के नामों से जाना जाता है। गुजराती में सरगवो कहते हैं, मराठी में सेगटा से पहचानते हैं, बंगाली में सजीना और पंजाबी में सोहांजना से जानते हैं, तेलुगु भाषा में इसे मुनगा कहते हैं। दोस्तों, आपके क्षेत्र में सहजन को किस नाम से जानते हैं, कमेंट्स में ज़रूर बताएं। सहजना का जो पेड़ होता है ये मध्यम आकार का होता है और ये बहुत मृदु होता है। इसकी छाल या काष्ठ तथा इसकी किसी भी डाली या शाखा को तोड़ने पर वो टूट जाती है आसानी से। इस पर जब फलियां लगती है तब ये पूरी तरह से फलियों से लद जाता है। सहजना का पूरा पेड़ औषधीय गुणों का खजाना है। ये एड़ी से चोटी तक हर बीमारी को दूर करता है। इसका पत्तों का लेप करने से शरीर की सूजन दूर होती है। इसके बीजों का तेल शरीर की सूजन मिटाने वाला और दर्दनाशक होता है। ये पूरे शरीर की नाड़ी तंत्र को उत्तेजित करता है। ये शरीर के पूरे रक्त प्रवाह को सुचारू करता है। दोस्तों, सहजन पर जो लंबी लंबी फलियां लगती है ना, ये पाचन शक्ति बढ़ाने की उत्तम औषधि है। ये शरीर की पाचन शक्ति को बढ़ाती है और खून को शुद्ध करती है। सहजन के पूरे पेड़ में खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करने का विशेष गुण होता है। पेट की अगर पाचन शक्ति कमजोर हो या पेट में किसी भी प्रकार का दर्द हो या गड़बड़ी हो, सहजन की सब्जी खाने से बहुत आराम होता है। एक शोध के अनुसार जो ये सहजन होता है इसमें खनिजों की भरमार होती है। ये कैल्शियम से भरपूर होता है। इसके अलावा इसमें पोटेशियम, जस्ता, मैग्नीशियम, आयरन, तांबा, फास्फोरस और जस्ता बड़ी मात्रा में होता है। दोस्तों, सहजन का औषधि के रूप में इस्तेमाल करने से ये शुक्र को बढ़ाता है, यानी शुक्राणुओं की बढ़ोतरी करता है। इसके अलावा ये पेट की कृमि को मिटाता है और शरीर में से टॉक्सिन को दूर करता है, जहर नाशक होता है। हमारे पौराणिक आयुर्वेदिक शास्त्रों में सहजन को बहुत ही उत्तम औषधि के रूप में शामिल किया है। सहजन के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे, एक एक करके इसके उपयोग के बारे में बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को अभी लाइक ज़रूर करें, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल मुफ्त होता है। आपकी एक लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और मोटिवेशन बढ़ने से ऐसे नए नए वीडियो बनाने का उत्साह बढ़ता है। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। सहजन का पूरा पेड़ औषधीय गुणों का खजाना है। इसकी जड़, पत्ते, छाल, फूल, फल और गोंद सब कुछ औषध कार्य में उपयोग किया जाता है। इसकी फलियों का साग बनाकर खाने से पाचन शक्ति तेज बनती है और मूत्र संबंधित बीमारियों का नाश होता है, मूत्र खुलकर आता है। इसके अलावा किडनी और लीवर के लिए सहजन की पत्तियां बहुत ही हितकारी होती है। ये बिगड़े हुए कोलेस्ट्रॉल को सुधारती है। दोस्तों, सिर दर्द दूर करने के लिए सहजन का उपयोग किया जाता है। इसके लिए सहजन की ताज़ी जड़ को लाए, कूट पीसकर थोड़ा सा रस निकाले, इसमें थोड़ा सा गुड़ मिलाकर एक एक बूंद नाक में टपकाने से सिर दर्द दूर होता है। दोस्तों, आंखों की बीमारियों के लिए भी सहजन बहुत ही लाभकारी जड़ी बूटी है। अगर वात, पित्त या कफ के कारण या सन्निपात के कारण आंखों पर सूजन रहती हो, आंखें लाल रहती हो, तो सहजन के ताजे पत्तों को साफ करके रस निकाले। इसमें समान मात्रा में शहद मिलाकर दो दो बूंद आंख में टपकाए। इससे आंखों का दर्द दूर होता है, आंखों की लालिमा मिटती है। इसके अलावा जिन लोगों को रात में दिखाई न देता हो तो इसके लिए सहजन के ताजे पत्तों का रस निकाले 50 ग्राम, इसमें दो चम्मच शुद्ध शहद मिलाए और आंखों में इससे रोजाना अंजन करें। इस प्रयोग को कुछ दिनों तक लगातार करते रहने से रात में दिखाई देता है। आंखों के कई रोग इससे नष्ट होते हैं। इसके अलावा सहजन की ताज़ी पत्तियों को पीसकर टिकिया बनाकर आंखों पर बांधने से भी बहुत सारे रोगों का निवारण होता है। जिन लोगों को दांत संबंधित समस्या है, दांतों में दर्द हो रहा हो या दांतों में सड़न हो, तो इसके लिए सहजन का गोंद जो होता है ना, इस गोंद को लाए और मुंह में रखे या दांतों के बीच में रखकर दबाए, इससे दांतों का सड़ना रुक जाता है। दोस्तों, जो सहजन का गोंद होता है ना, ये अनेक प्रकार के औषधीय गुणों से भरपूर होता है। अगर रुक रुक कर पेशाब आता हो या पेशाब जनित किसी भी प्रकार की समस्या हो, चाहे पेशाब करते वक्त जलन हो रही हो, तो सहजन के गोंद को ले 10 ग्राम और रोजाना 7 दिनों तक दही के साथ खाए। इससे मूत्र संबंधी सभी प्रकार की समस्याओं का निवारण होता है। जिन लोगों को पेट संबंधी समस्या है, पेट में पानी भरा रहता हो, जलोदर की समस्या है, तो इससे छुटकारा पाने के लिए सहजन की ताज़ी जड़ को साफ करके लाए 50 ग्राम और 200 ग्राम पानी में भिगोकर रख छोड़े।
शाम को रखें और सुबह उस पानी को छान कर पिए। ऐसा करने से पेट में पानी भरने की समस्या से छुटकारा मिलता है। जो लोग पथरी से पीड़ित हैं, जिन लोगों को पथरी की समस्या हो चुकी है और पथरी से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो इनके लिए सहजन की औषधि बहुत ही श्रेष्ठतम होती है। इसके लिए सहजन की जो छाल होती है ना तने पर, वो ले लीजिए। इसकी ताज़ी छाल या इसकी जड़, इसकी ताज़ी जड़ काट ले। दोनों में से जो भी मिले आप दोनों का ही प्रयोग कर सकते हैं। इसको साफ पानी से धो लें और इसे 400 मिलीलीटर पानी में पकाए। पानी धीरे धीरे पकाए। जब 100 ग्राम की मात्रा में पानी शेष रहे तब ठंडा होने के बाद छान कर 50 ग्राम की मात्रा में पिए। ऐसा दिन में तीन बार पिए, ज़्यादा नहीं, कम से कम 10 से 12 दिनों के प्रयोग से ही पथरी पेशाब के रास्ते टूट कर बाहर निकल जाएगी। दोस्तों, जो सहजन का पूरा पेड़ होता है ये मूत्रवर्धक गुणों वाला होता है। इसकी जड़, छाल, पत्ते, फूल जो भी आपको मिले इसको उबाल कर नित्य सेवन करने से मूत्र खुलकर आता है, पेशाब की जलन मिटती है। अगर पथरी हो तो ये दूर होती है। इसके अलावा किडनी को ये फिल्टर करने की उत्तम औषधि है। सहजन की ताज़ी पत्तियों को कूट पीसकर इसका रस निकाल कर 15 से 20 एम एल की मात्रा में सेवन करें या इसकी छाल को उबाल कर नित्य इसका काढ़ा पिए। किसी भी प्रकार के इसका सेवन करने से किडनी में जमा कचरा साफ हो जाता है, किडनी स्वच्छ हो जाती है और किडनी मजबूत भी बनती है। सहजन की जो कोमल कोमल पत्तियां होती है एंटीबैक्टीरियल होती है। ये किसी भी प्रकार के त्वचा रोगों के संक्रमण को रोकता है और त्वचा रोगों को दूर करता है। इसके अलावा इसकी पत्तियां एंटी डायबिटिक होती है। डायबिटीज़ के मरीज़ इसका नित्य इस्तेमाल करें तो डायबिटीज़ कंट्रोल में रहता है। डायबिटीज़ के कारण उत्पन्न शरीर की कमजोरी इसकी पत्तियों के सेवन से दूर होती है। दोस्तों, इसकी पत्तियों में क्लोरोजेनिक एसिड और एंटी एबेसिटी गुण होते हैं, जो बढ़ते हुए वजन को कम करने में बहुत ही फायदेमंद होते हैं। जो लोग बढ़ते हुए वजन से परेशान हैं, ऐसे लोगों को सहजन की पत्तियों का सेवन करना चाहिए। इसके लिए आप सहजन की पत्तियों की सब्जी के रूप में इस्तेमाल करें या इसकी पत्तियों का रस निकाल कर सेवन करें या इसकी पत्तियों को पानी में उबाल कर काढ़ा बनाकर नित्य सेवन करें। इससे डायबिटीज़ भी कंट्रोल में रहेगा, वजन भी कम होगा और बढ़ता हुआ कोलेस्ट्रॉल भी नियंत्रित हो जाएगा। दोस्तों, इसके बहुत सारे और बेहतरीन फायदे हैं। इसका आप रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं तो पेट संबंधी कई प्रकार की बीमारियों का भी खात्मा होता है, पेट की गड़बड़ी दूर होती है, पेट की कृमि दूर होती है और पाचन शक्ति मजबूत बनती है। यानी ये औषधि एड़ी से चोटी तक हर बीमारी को दूर करने की कारगर औषधि है। चाहे शरीर पर किसी भी प्रकार का घाव लग गया हो, चोट लग गई हो, मोच आ गई हो, तो इसकी पत्तियों को पीसकर उस स्थान पर लगाइए। तुरंत ही घाव के कारण उत्पन्न सूजन दूर होती है और घाव का दर्द मिटता है तथा घाव भी शीघ्र भरने लगता है, क्योंकि ये पत्तियां जो होती है ना, ये एंटी बैक्टीरियल होती है। दोस्तों, जो सहजन की फली होती है ना, लंबी लंबी, ये कैल्शियम से भरपूर होती है, अनेक प्रकार के औषधि गुणों से भरी होती है। इसकी सब्जी बनाकर नित्य सेवन करने से पेट की पाचन शक्ति मजबूत बनती है। ये कैल्शियम से भरपूर होती है। इसके अलावा ये शुक्र की कमी को दूर करती है, यानी शुक्राणुओं की कमी को दूर करके शुक्र की बढ़ोतरी करता है, यानी वीर्य की बढ़ोतरी के लिए सहजन की फली उत्तम होती है। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो सहजन का जो पूरा पेड़ होता है ना, ये आपकी सारी बीमारियों को दूर करेगा, इसका खात्मा करेगा। इसके साथ ही आपकी बॉडी को फिट रखेगा, किडनी और लीवर को मजबूत बनाएगा, खून की कमी को दूर करेगा, शुक्र की बढ़ोतरी करेगा, यानी धातु शक्ति को बढ़ाने के लिए भी सहजन बहुत उपयोगी होता है। सहजन की जो पत्तियां होती है ये पोषक तत्वों का खजाना है। पोषक तत्व उसमें भरपूर मात्रा में होता है। ये शरीर की immunity को इंक्रीज करता है, मजबूत बनाता है। इसकी जो पत्तियां होती है ये हमारे हार्ट को हेल्थी बनाए रखने में काफ़ी मददगार होती है। इसके अलावा अगर पेट में किसी भी प्रकार का अल्सर हो तो इसकी पत्तियों का सेवन करने से अल्सर ठीक होता है। दोस्तों, सहजन की पत्तियों का अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहे तो पत्तियों को कच्चा भी चबाकर खा सकते हैं, काढ़ा बनाकर पी सकते हैं, या इसका पाउडर बनाकर उपयोग में ले सकते हैं, या फिर इसका जूस बनाकर सेवन कर सकते हैं। अगर आप बढ़ते हुए वजन से परेशान हैं और सहजन की पत्तियों से वजन को कम करना चाहते हैं तो सहजन की पत्तियों को पानी से साफ करें, पानी में उबालकर इसका काढ़ा बनाएं, छान कर ठंडा होने दे, इसमें नींबू निचोड़े और थोड़ा सा एक चम्मच की मात्रा में शहद भी मिला दे और इसको पी जाए। दोस्तों, सहजन की पत्तियों से बना काढ़ा इस प्रकार से अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए बहुत जल्दी ही आपका वजन कम होगा। दोस्तों, हमारे आसपास में तो न जाने कितनी प्रकार की वनस्पतियाँ होती है, लेकिन इसका इस्तेमाल करने का सही तरीका मालूम होना चाहिए और इसके गुण और फायदे की जानकारी होनी आवश्यक है। और इसके इस्तेमाल करने की भी एक लिमिट होती है, इसकी मात्रा होती है। अगर ज़्यादा मात्रा में इसका इस्तेमाल करेंगे तो ये आपको नुकसान करेगा, अगर कम मात्रा में उपयोग करेंगे तो ये दवाई के रूप में आपकी बीमारियों को दूर करेगा। दोस्तों, जो ज़्यादातर वनौषधियाँ होती है ना, ये किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं करती, क्योंकि ये प्योर नेचुरल होती है। अगर इसकी पत्तियों का ताज़ा रस बनाकर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 15 से 20 एम एल की मात्रा में उपयोग करें। अगर आप इसका काढ़े के रूप में उपयोग करते हैं तो 25 से 30 एम एल की मात्रा में उपयोग करें, ज़्यादा न करें। अगर इसकी पत्तियों को सुखाकर पाउडर के रूप में उपयोग करना चाहते हैं तो 3 से 4 ग्राम की मात्रा में उपयोग करें, पानी के साथ, ज़्यादा मात्रा में उपयोग न करें। दोस्तों, सहजन को आयुर्वेद का अमृत माना जाता है, क्योंकि जो सहजन होता है ना, ये 300 से अधिक बीमारियों का खात्मा करता है। ये अंडे और मांस से भी ज़्यादा ताकतवर होता है। इसकी पत्तियों में carbohydrate, protein, calcium, potassium, iron, magnesium और विटामिन ए तथा सी होता है। इसमें कैल्शियम अधिक मात्रा में होने से साइटिका, गठिया और जोड़ों के दर्द में भी उपयोगी होता है। दोस्तों, जिन लोगों को ब्लड प्रेशर की समस्या रहती हो तो ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए सहजन की छाल का काढ़ा बनाकर सेवन करना चाहिए। तो दोस्तों, सुना आपने कि सहजन औषधि एक है।
लेकिन ये एडी से चोटी तक हर बीमारियों को दूर करती है, शरीर को फिट रखती है और वीर्य शक्ति को बढ़ाती है। तो दोस्तों, इस sahijan के पेड़ को अपने घर के आंगन में, बगीचे में या खेतों के मेड़ों पर जरूर लगाइए। इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, खुश रहे।